तुर्तिय वर्ष वर्ग के समापन समारों के प्रमुख अतित्थी महोदय प्रमादर्निय डॉक्टर प्रणौ मुकर जी इस वर्ग को देखने संगों को समझने अपना समय खर्चा करके अपना व्याय करते हुए हमारे उपर स्नेह रखकर यहां उपस्थित हुए सभी माने नियाति थी गण उपस्थित नागरिक सज्जन माता भगिनी मंचपर उपस्थित माननिय सर्वाजिकारी जी विदर्व प्रांत के और नाकपुर महानगर के माननिय संगचालक जी एवं आत्मिय स्वैम सेवक बंदू प्रती वर्ष नाकपुर में तृतिय वर्ष का वर्ग लगता है और प्रती वर्ष उसका प्रकट समापन कारिक्रम होता है ऐसे जो हमारे कारिक्रम होते हैं उसमें संगच थापना के समय से हमारी ये परंपरा रही है कि देश के सज्जनों को हमाबंतरित करते हैं जिनको आना संभव है वो हमारा निमंतरन स्विकार करते हैं और यहां पर आते हैं संग का स्वरूप देखते हैं अपने तरफ से अपनी कुछ बात कहते हैं उसको पाथे रूप में स्विकार कर उसका चिंतन करते हुए हम आगे बढ़ते हैं उस परंपरा के अनुसार ही आज का भी कारिक्रम नाकपुर्वासी सब जानते हैं सरलता से सहज रीती से संपन्न हो रहा है परंतु इस बार उसकी कुछ विशेच चरशा चली वास्तों में एक स्वाभावी निथ्यक्रम में होने वाला यह प्रसंग है उसके पक्षमें और विपक्षमें जो चरशा होती है उसका कोई अर्थ नहीं है ये प्रति वर्सन जैसे हुता है वैसे हुआ है डॉक्टर प्रणों मुकरजी सहाब से हम परिचित हुए सारा देश पहले से ही जानता है अत्यनत समुरुद्ध, ज्ञान समुरुद्ध, अनुभो समुरुद्ध ऐसा एक आधरली व्यक्तित्वा हमारे पास है और ऐसे सज्जनों से पाथिया ग्रहन करने कर अब हमको मिल रहा है उसके लिए हम उनके कृतग्या है हमने सहाज रूप से उनको आमंत्र न दिया उन्होंने हमारे रिदय का स्निह पहचान कर सम्मती दियो और यहां उपस्थित है एक सहाज स्वाभाविक बात है उनको कैसे बुलाया और वो क्यों जा रहे है यह चर्चा मिरर ठक है संग संग है डॉक्टर प्रणों मुकरजी डॉक्टर प्रणों मुकरजी है और रहेंगे परन्तु हम इंद्रमंत्र न इसलिए देते है कि राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग के नाते संग वाले नाम से देश में कोई बड़ा प्रभावी ग्रुप खड़ा करे जो जैश के सारे क्रिया को लाप उपर अपना स्वामित्व चला है इस आकांग्षा को लेकर संग का काम नहीं चला है हिंदू समाज में एक अलग प्रभावी संगठन खड़ा करने के लिए संग नहीं है संग तो संपूर्ण समाज को संगठित करना चाता है और इसलिए हमारे लिए कोई पराया नहीं है को और वास्तव में किसी भारतवासी के लिए कोई भारतवासी पराया नहीं है बिबिधता में एकता यह अपने देश की हज़्जारों वर्षों से परंपरा रही है हम भारतवासी है यहाने तो कि संयोग से इस धरती पर जन्न में यहां पएदा हुए इसलिए कि हम केवल भारत वासी नहीं है यह केवल नागरीकता की बात नहीं है भारत की धर्ति पर जन्मा प्रत्यक व्यक्ति भारत पुत्र है इस मात्रु भूमी की निस्सीम भाव से भक्ति करना उसका काम है और जैसे जैसे उसको समझ में आता है छोटे तरीके से बड़ी तरीके से सभी लोग ऐसा करते हैं इस भारत भूमी ने केवल हमको पोषण और आजीविका के लिए प्राकृतिक संसाधन नहीं दिये है उसने हमको हमारा स्वभावी भी दिया है सुपजल सुफल मलय जशीतल मात्रुभूमी और चारों और से प्राकृतिक दुष्टी से सुरक्षित इसमें बाहर के लोगों का आना जाना बहुत कम हो सकता था और अंदर भरपूर सम्रुद्धी थी इसलिए जीवन जीने के लिए हमको किसी लड़ना नहीं पड़ा स्वाभाविक दुरुष्टी साम इस मनोर्ति के बने कि सर्वत्र भरपूर है कि हम उसका उपवब कर रहे हैं अपनी जीवन को समरुद्ध कर रहे हैं कोई आता है तो ठीक है तुम भी आजाओ तुम भी साथ रहो भाशाओ के पंधसंप्रदायों के विविधता तो पहले से हैं अलग अलग प्रकार से प्रांत बनते हैं रचनाय बदलती रहती है राजनीतिक मतप्रवाव इचार प्रणानी अभी पहले से रही है लेकिन इस विविधता में हम सब भारत मता के पुत्र है और अपने अपने विविधता वैश्रिट पर पक्ता रहते हुए दूसरों की विविधताओं का सम्मान करते हुए स्वागत करते हुए और उनके अपने विविधता पर रहने का स्वीकार करते हुए मिल जुलकर रहना विविधता में जो अंतरनीत एकटा है भारत के उत्थान के लिए परिश्रम करने वाले सभी प्रामाणिक बुद्धी के निश्वार्थ महापुर्शों ने अभी तक जिसका उल्लेख करना कभी छोड़ा नहीं एक अता का साक्षात कार करके अपने जीवन में रहना ये हमारी सवस्कृति बनी और उसी सवस्कृति के अनुसार इस जीवन इस देश में जीवन बने और सारे विश्व के भेद और स्वार्थ मिटाकर विश्व के कला मिटाकर सुख शान्ति पूर्ण संतुलिक जीवन देने वाला प्राकृतिक धर्म उसको दिया जाए इस प्रयोजन से इस राष्ट्र को अनेक महापुर्षों ने खड़ा किया अपने प्राणों की बने देकर सुरक्षित रखा अपने पसीले को सीच कर बढ़ा किया उन सब महापुर्षों के वे हमारे पूर्वज होने के कारण गवरों का स्थान अपने रुदय में हम रखते हैं और उनके आदर्शों का अनुसरन करने का अपने अपने हिसाब से प्रय अर्था करते समय और विवाद भी करने पड़ते हैं लेकिन इन सब बातों की एक मर्यात अरें अंततों गत्वा हम सब लोग भारत माता के पुत्र है मत मतांतर कुछ भी होंगे हम अपने अपने मत के द्वारा ये मान कर चल रहे कि भारत का भाग्य हम बदल देंगे हम उसको परमवो संपन बनाएंगे एक ही गंतव्यके लिए अलग-अलग रास्ते लेने वाले लोगों को अपने विशिष्टता विविधता को लेकर तो चलना चाहिए है उससे हमारा जन्यजीवन समुरुद्ध होता है विविधता होना ये सुन्दरता की बात है समुरुद्धी की बात है उसको स्विकार करके तो हम चलते ही है परन्तु ये दिखने वाली विविधता एक ही एकता से उपजी है उस भाव का भाल रखकर हम सब एक है इसका भी दर्शन समय समय पर होते रहना चाहिए क्योंकि किसी राष्ट्र का भाग्य बनाने वाले समूह नहीं होते हैं व्यक्ति नहीं होते हैं विचारत अत्वध्यान नहीं होता सरकारे नहीं होते हैं सरकारे बहुत कुछ कर सकती है लेकिन सरकारे सब कुछ नहीं कर सकती है देश का सामान्य समाज जब तक गुनसंपन बनकर अपने अंतख करन से भेदों को तिलान्यली देकर मन के स्वारे स्वार्थ हटा कर देश के लिए पुर्शार्थ करने के लिए तयार होता है तब सारी सरकारें, सारे नेता, सारे विचार समुहं उस अभियान के सहयत बनते हैं और तब देश का भाग्य बदलता है स्वतंत्रता के पहले अपने देश के लिए स्वतंत्रता का प्रयत्न करने वाले सभी विचार धाराओं के महापुर्शों के मन में यह चिंता थी कि हम तो प्रयास कर रहे हमारे उपाय से कुछ तो भला होगा लेकिन सदा के लिए विमारी खतम नहीं होगी जब तक अपने सामान्य समाज को एक विशिष्ट गुनोवत्ता के स्तर पर मन के एकात्मता की भावना के आधार पर खड़ा नहीं किया जाता देश के दुर्द्युनों का संपूर्ण अंत नहीं होगा और हमने अपना काम चुल लिया है हम उसमें व्यस्ता है लिकिन ये काम होए बिना कोई काम पूरुण नहीं होता संग के समस्थापक डौक्टर एडवेवार इन सभी काहरियों के सक्परिय कार्य करता थे क्योंकि उनके अपने जीवन में उनको अपने लिए करने की कोई इच्छा आकांग्शा नहीं ची कॉंग्रेस के आंदोलनें में दो बार कारवास भुकता कॉंग्रेस के यहां परकारी करता भी रहे कि अग्रगन ने करांती कारखों के साथ करांती कारखों की योजना बना ही उसके क्रियान में भाग लिया समा सुधारकों के समा सुधार के काम में सुधारकों के साथ रहे अपने धर्म संस्कूर्टी के संवरक्षण में संतमात्माओं के साथ भी रहे है और यह सारा करते समय उनका अपना चिंतन भी चला और निन महापुर्शों के अनुभव चिंतन का भी परामर्श उनको मिला लंद समीति के सदस्य डॉक्टर हिडगेवार की जब जन्मश्यताब्दी हुई 1990 में तो उसे जन्मश्यताब्दी समीति का सदस्य बनने का अनुरोद करने के लिए वो दिल्ली में थे उस समय दिल्ली में हमारे कार्यकरता उन से मिले तो उन्होंने कहा कि 1911 में डॉक्टर हिडगेवार कोलकता में मेरी घर आये थी और तब की चर्चा में उन्होंने ये बात कही थी कि समाज को ख़णा किये बिना कोई भला काम सफल होना संभ़ो नहीं लगता है और आगे उन्होंने कहा था कि लगता है कि ये काम मुझे ही करना पड़ेगा सब लोग बड़े कामों में व्यस्ता है अच्छे लोग है वरिष्ठ लोग है बहुत गहरे और बहुत उचे लोग है इसलिए उन कामों की चिंता उन पर छोड़ दिये तो भी काम चलेगा लिकिन यह काम करने वाला कोई नहीं है तो इस कार्य को कैसे किया जाए यह सोच के उन्होंने 1911 से प्रयोक करना प्रारंब किया और सारे प्रयोक करने के बाद 1925 के विज्या जश्मी पर अपने छोटे से घर के पहली मंजिल पर 17 लोगों को साथ लेकर यह कहा कि हिंदू समाज जो भारत का उत्तरदाई समाज है केवल परंपरा से रहते आया इतनी बात नहीं आज के तारीक में भारत का बहुसंख्यक कमाज समाज है केवल इतनी बात नहीं भारत के भाग्य के बारे में प्रश्टन उसे ही पुछा जाएगा उसका यह दाहित्व है उस हिंदु समाज को संगटित करने के लिए इस संग का कार्य आज से शुरू हुआ है ऐसा उन्होंने का यह जो हमारे दृष्टे है हम सब एक है किसी किसी को एक्तम समझ में आता है किसी किसी को समझ में नहीं आता है किसी किसी को समझ में आने के बाद भी उसको लगता है कि इनके साथ हो गए तो कुछनुक्सान हो गा मालूम होते हुए भी थोड़ा सा उल्टा ही चलेंगे अलग ही चलेंगे और किसी किसी को मालूम ही नहीं है चारही प्रकार भारत वर्ष में है पराया कोई नहीं है दुश्मन कोई सबके माता भारत माता है कि सबके पूर्वज समान है 40-40 वर्षों से ऐसा दियने का विप्नानाच कहता है कि सबके जीवन के ऊपर भारतिय संस्कूर्थी के प्रभाव स्पष्ट रूप से देखने को मिलते सर्वत्र इस सत्य को हम स्विकार करें समझ ले अपने संकूचित भेज छोड़कर सबकी विविधटाओं का संबान करते हुए इस देश के राष्ट्वी अताके इस सनातन प्राचीन प्रभा को बल देने वाला काम करते जाए संग ने यहीं विचार किया है संग सबको जोड़ने वाला संगटन है समाज में संगटन संग को नहीं करना है समाज का ही संगटन संग को करता है सवहार्द का सव मनस्य का सबको समझ लेने का आज की भाषा में अंग्रीज में कहते हैं डेमोक्राटिक माइंड उसके बिना संभव नहीं होता है कि और व्यवार की बाद स्वभाव से संबन नित्रेती और स्वभाव आदतों से बनता है आदतों को बनाए बिना स्वभाव नहीं बिनता और पूरे समाज का स्वभाव बनना है तो पूरे समाज का प्रत्यक व्यक्ति विचार करके नहीं चलता अध्यान करके नहीं चलता समाज तो जो वातावरन बनेगा उस वातावरन के अनुसार चलता है वातारण बनाने वाले लोग है ऐसे उलोग चाहिए कि पात्विक चर्शा सामाने समान नहीं करता उसको उसमें रस्त नहीं है उसमें और करने जायेंगे तो विशे प्रत्य कुरुशिय अलग-अलग बात बताता है कि कभी एकी बात अलग भाशा में बताता है तो अनुयाई लोग उसको अलग ही मान कर चलते किसका प्रमाण माने शुरुती स्मूर्ती सब में फरक है शुरुतीर विभिन्ना शुरुत यस्य भिन्ना नयेको मुनिर यस्य वचप्रमाणम धर्मस्य तत्वम समाज को जोडने वाला यह जो धर्म है समाज को विखरने न देने वाला यह जो धर्म है समाज को उन्नत करके अभ्युदवर निश्रे असकी प्राप्ति करा देने वाला समाज के विवहार को संतुलित करने वाला यह जो धर्म है धर्मस्य तत्वम नहीतम गवा या उसका तत्व गुप्तर रहता है उसको पाने के लिए तपस्या करने पड़ती है, सब लोग तपस्या नहीं करते हैं, थोड़े लोग करते हैं, सब लोग क्या करते हैं, महाजनों ये नगतस सपन्था, समाज के श्रेष्ठ लोग जैसे चलते हैं, वैसे चलते हैं, यद्यदा चरती श्रेष्ठ तत्त देवेत रोजना सच्छ प्रमानमकुर्थे लोकस्त दनुवर करें अपने इस विशाल भूमी वाले विशाल जनसंख्या वाले देश में प्रत्यक गाव में प्रत्यक शहर के गली मोहले में अपने आचरण से समाज हितैशी आचरण का वातावर्ण बनाने वाले कारिकर्ताओं का समोच चाहिए संग का यही प्रयास है विचार कुछ भी हो देश के सामने विभिन जो विशय है समस्या है उनके हल के बारे में मत कुछ भी हो विचारणा कोई भी हो जाती पाती प्रांथ पक्ष पंध भाषा कोई भी हो लेकिन संपूर्ण समाज को संपूर्ण राष्ट्र को अपना मांते हुए व्यापक दुरुष्टि से उसके हितके प्रकाश में मेरा व्यक्तिगत पारिवारिक सामाजिक और आजी विका में आचरण कैसा हो इसका विचार करके अपने आचरण का उदाहरण अपने आसपास प्रस्तुत करने वाला व्यक्ति वो वातावरण बनाता है महापुरुष नहीं होता है, समाज पुजा करता है उट्सव करता है, जहयन की पुर्णयतिती मनाता है लेकिन अनुकरण तो उसका करता है, जो इसके आसपास पढ़ोस में रेने वाला उसके जैसा, लेकिन थोड़ा सा प्मुक ऐसे उधारण अपने जीवन से उपस्थित करने वाले कारी करता चाहिए आदर्श हमारे पास भरपूर है कमी नहीं सुविचार की कमी नहीं है श्रेष्ठतम तत्वध्यान हमारे पास है परंतु व्यवार के बारे में हम निक्रुष्ट थे अब हम कैसे सकते हैं कि थोड़ा सा सुधर हुआ है लेकिन अभी तक जितनी मात्रा में व्यवार चाहिए वैसा नहीं है और वो तब बनता है जब सप्रकार की परिस्थिते में उस व्यवार पर अड़कर वैसा व्यवार करने वाले समाज में से ही समाज के जैसे ही परंतु अपने चारित्र से शील से विशिष्टता रखने वाले लोग खड़े होते हैं ऐसे लोग देश भर में खड़े करने का प्रयास राष्ट्रियस वन्चोग समनका है क्योंकि सारे समाज का एक विशिष्ट दुर्ष्टी से चलने की आवश्शक्ता है कार्य कोई भी संपन्न होता है तो शक्ति के आधार पर संपन्न होता है किसी भी कार्य को करने के लिए शक्ति चाहिए यह जीवन का नियम है विद्यान असिद्ध नियम है और शक्ति संगठन में होती है सबने मिलके काम करने में होती है और शक्ति को अगर शील का आधार नहीं रहा तो वह शक्ति दानवी शक्ति बनते हैं अच्छी बातों का उप्योग बुरे कामों में होता विद्या वि Wowद आयं है धनम मदाय शक्ति परेशाम परपीड न आ है कि विद्या प्राप्त लोग विवाद में समय गवाते हैं कि सामति नहीं बनाते हैं विद्या के आधर पर सामति बननी चाहिए लेकिन विवाद चलते हैं धनपति लोग धनके मदमें चूर हो जाते हैं धनका वो उपयोग नहीं है और शक्ति दूसरों के सब बातों के इच्छा करना और दूसरों को पीडा जना वो प्राप्त करने के लिए इसलिए करते हैं दुष्ट लोग करते हैं खलस्य विद्या विवाद आया धनम्मद आया शक्तिक परेशाम परपीडन आया खलस्य साधोहु विपरीत में तत सज्जनों की गति उल्टी चलती है ज्ञान आया दाना आया चा रक्षन आया विद्या का उपयोग समाज में ज्ञान बढ़ाने के लिए करते हैं धनका अपयोग रक्षन के लिए करते हैं दुर्गलों का रक्षन करते हैं शक्ति को शील का आधार चाहिए बिना उसके अनियंत्रिच शक्ति खत्रे वाली बाद है और इसलिए उस शक्ति की उत्पत्ति उस शील की उत्पत्ति समाज के आज के स्थिति में सब संकटों से समस्याओं से उबार कर समाज श्रेता मारगा चलने लगे ऐसे ज्ञान की आराधना सब परिस्थितियों में अपनी तपस्यापर अडिग रहने के लिए वीरवरत की आराधना और सब प्रकार के मुह आकर्षणों से कष्टों से गुजरते हुए भी अपने धेयों को कभी ओजलनों होने वाली उल्टा अधिक अधिक धेय प्राप्ति की उत्कंठा त्यूर करने वाली धेय निष्ठा कि नos Mayaj in पाज गुणों की आराधना संग की शाकह में स्वंचक करते हैं एक गंटा एक ये सब अपने तण्मन में उत्पन करने वाले कार्यक्रमन करते हुए अंत में जो प्रार्थना करते हैं भारत माता की उसमें प्रभु से इनी पाज गुणों का वरदान मांगते हैं कि 1925 से संगय चला दिरे दिरे बढ़ता गया सब प्रहारों के सब बाधाओं के बावजुद बढ़ता गया जो दिरे जड़े प्रतिक्वूलता को असने सनेह में बदल दिया है कि अ आज लोकप रिय है जहां जाते हैं वहां समाज का सनेह मिलता है कि विशाल संगटर्ण बन गया है कि लेकिन हम इसमें पृतार्थता अनुभौन नहीं के हम अपने को प्रसिद्ध करने के लिए काम नहीं करना था और नहीं कर हुआ है को nasana सब्सक्राइब आता है मैं लिकिन अनुकूलता विसराम के लिए कर दिए विशलम उन्हीं परम वह networking नेतु मेतत्स्वराट्रम यह हमारा लक्ष है और उसके लिए सतत कारेकरता निर्मान की जो प्रक्रिया चलती है उसके चलते उस प्रक्रिया को चलाने वाले कारेकरताओं का प्रशिक्षन भी प्रतिवर्श होता है कि तुर्टिवर्श के समापन का प्रसंग प्रतिवर्श हम यह अनुभव करते हैं अपना खर्चा करके संपत्तिक सुस्थिती में यह सब शिक्षार्थी सबके सब नहीं है प्रांतों के वर्गों में और यहां के वर्ग में भी ऐसे लोग मिलते हैं जो 1000 रुपया शुल को जुटाना प्रवाश शुल को जुटाना इसके लिए 2-3 मेना महनत मजदूरी करकर पैसा जुटा कर उस पैसे को अपने भहुतिका आउश्क्ता के लिए खर्चान न करते हुए वर्ग का शुलक देकर यह प्राप्त करते हैं उनको कई मिलने वाला नहीं है वो ऐसा करते हैं इसलिए उनको धन्यवाद भी नहीं दिया जाता और यह आदत भी लगाई जाती है कि अपैक्षा कुछ मत करो नेकी करो और खुवे में डालो उर्त पत्र में नाम चपेगा पहनूंगा स्वाकच सुमार छोड़े चलो एक शुद्र भावना हिंदुराट के तारणा तेरा वईभव अमर रहेमा हम दिन चार रहेन रहे यह सीखो लेते हैं यह समस्कार लेते हैं अपने मन के भाव को पुष्ट करते हैं तुर्किय वर्ष में आते हैं तो आज तक पुस्तकों में पढ़ा था बहुद्धिकों में सुना था इधर उदर से सुन रहे थे उसकी प्रत्यक्ष अनुभूती ग्राण करते हैं भारत वर्षे के कोने कोने से आए हुए लोग विबिन्न स्वभावों के विबिन्न आर्थिक आती उपजातियों के अपर रिचित लोग पहले दिन आते हैं और जिस दिन जाने का समय होता है कल होगा आखों में आसू रहते हैं भाशा समझ में नहीं आई लेकिन आत्मियता ऐसे हो गई कि लगता है कि बिछुड़े ही नहीं अनुभूती धारन करते हैं कि सारा भारत त नार्थनामे करता था भारत मेरा देश है सारे भारत मेरे बांधव है है भारत के समुरुध्य साउस्कूर्तिक परंपरा का गवरो मेरे मन में है उन सारी बातों की प्रट्क्ष अनुभूति वह यहां प्राप्त करते हैं इसके बाद उनको और प्रशिक्षन के आवश्च्टा इसी लिए नहीं रहे हैं अनुभूती मन को प्लावीद करती है मन ऐसा बनाकर आख और कान खोलकर समाज में समाज के सेवा परुपकार का काम करते हैं तो अपने आप आगे का प्रशिक्षन हो जाता है यह संग का कारिया है हम सारी सज्जन शक्ति को जुटाना चाहते हैं हमें विचारों से मतों से कोई परेज नहीं है गंतव यह एक हो परमवैभो संपन भारत विश्व गुरु भारत उसकी दुनिया को अवश्यक्ता है दूसरा कोई आज के दुनिया के और समस्याओं को हल करने वाला उत्तर नहीं दे सकेगा भारत वर्श को देना है बोल के नहीं देना है अपना जीवन वैसा प्रस्थापित करके देना है उस जीवन को स्थापित करने के लिए लायक भारतियों का भारत उसके स्वत्व के आधार पर पक्का खड़ा अपने स्वत्व की पक्की पहचान जिसके मन में है उसके बारे में जो स्पट्ट है उसके बारे में जो निर्भय है संकोची नहीं एसा समाज इस देश में हम खड़ा करना चाहते ऐसा समाज ही विश्वकिय और भारत की और हमारे आपके देनत जीवन की सब समस्याओं का पूर्ण उत्तर है उसको हम सब को खड़ा करना है संग का काम केवल संग का काम नहीं है यह तो हम सब के लिए इसको देखने के लिए अनेक विचारों के महापुरुष आ चुके है आते रहते मैं उसका विवरण नहीं दूँगा आपको पता है और इस प्रसंद के निमित्ता ऐसा बहुत आया भी है आते हैं देखते हैं उस से पाते अध्रां करते उनकी सुचना है उसका विचार करते हमने जो पथ तई किया है हमने जो गंतविय तई किया है उसमें उसकी जो मदद होती है उसका विजार करते उनको स्विकार करते हैं आपस में सद्भावना रक्तर समाज सब एक दूसरे का सम्मान करके चले परस्परम भावयंतम हम अपने अपने पत्से प्रामानिक्ता से चले तो प्रामानिक लोगों में मत आड़े नहीं आते प्रामानिक लोगों में कुछ बात आड़े नहीं आते जो सही है उस पर सब चलते हैं उनके मतों की आपस की चर्जा एक सुन्दर समवाद बनता है जैसे अपने उपनिशिदों के समवाद है तरह तरह के मत है सबका प्रतिबादन है उसमें से एक सहमती निकल कर आती है पढ़ने के लिए चिंतन के लिए और जीवन में उतारने के लिए भी अच्छा लगता है क्योंकि सत्य है उस सत्य पाथ पर चले हम सब ऐसा हमारा संस्कार हो ऐसी हमारी आदत हो ऐसी हमारी बुद्धी हो ऐसा समाज उपदेश से नहीं अपने स्वयम के जीवन से उधारन करने वाले कारे करता हूं संग्य तैयार करता हूं कि यह सब के लिए हम सब का काम है और इसलिए मैं आपको आवान करता हूं कि इस कार्य को प्रत्यक्ष देखिए जो कुछ मैंने अभी तक कहा वह वास्ताव में है कि नहीं इसका परताल कीजिए और आपको लगा कि ऐसा है तो यह सर्वहित का कार्या है इसमें आप भी सहवा कि हुई है कि संग को परके अंदर से परके आना जाना अपने मर्जी की बात है यहां पर मन मर्जी का काम है सब आ सकते हैं सब परक सकते हैं और परक कर अपना भाव बना सकते हैं जैसा बनेगा वो बनेगा हमको उसकी चिंता नहीं हम क्या है हम जानते हैं हम जो है वैसे दिखते हैं हम जो है वहीं हम करते हैं सबके प्रतिसत भाव रखतर किसी का विरोध मन में न रखतर हम अपने पत्पर दुड़ता पुर्वक आगे चल रहे हैं लेकिन ये के वल हम करेंगे तो तो नहीं होगा पूरे समाज का ये काम है सारे समाज को इस मार्गों को परखना चाहिए और अगर ठीक लगता है तो इसके सहयोगी बनना चाहिए एक आवान मैं आपके सामने रखता हूँ और मेरी बात समाप्त करते हुए आधर्णिया डॉक्टर प्रणाव मुकर जी को अनुरोत करता हूँ कि अपना पाथे हम सब लोगों को प्रदान करें